ऐलेक्जंडर स्मीट जो खुद को एक टाइम ट्रैवलर बताता है उसने कहा कि वो साल 2118 में गया था जी हां दोस्तों अलेक्जंडर स्मीट दावा करता है कि वो साल 2118 में गया और उसने वहाँ जो देखा उसे देखकर वो हैरान हो गया उसने एलियंज और यूमन आपेक्स टीवी के साथ एक इंटर्व्यू में उसने अपने टाइम ट्राइवल के पूरे जर्णी के बारे में बताया। उसने कहा कि वो CIA यहनी Central Intelligence Agency के साथ काम करता था। और CIA के साथ काम करने के दोरान साल 1981 में एक एकस्पिरिमेंट था जहाँ उसे फ्यूचर में जाने को कहा गया था। जिसके लिए CIA ने उसे बहुत भारी रकम दी थी यह मिशन पूरा करने के लिए। दोस्तो आपको चैनका हरानी होंगी कि उसके पास Time Travel के नाम पर एक प्रूफ है जो कि एक बलर फोटो है जिसमें ग्रीन कलर के अजिप से Shapes के बिल्डिंग्स दिखाई दे रहे है और Flying Cars भी दिखाई दे रहे है। जब उसे पुछा कि यह फोटो बलर क्यों है तो उसने कहा कि Time Travel की प्रोसेस की वज़स से यह फोटो बलर है पर जब Alexander साल 2118 में गया तो उसने खुद को हॉस्पिटल के एक बेट पर पाया और वहाँ एक नर्स आई और उसने कहा कि आपने इतने 8 कपड़े क्यों पहने जैसे Long Slews और Long Pants पर जब Alexander उस हॉस्पिटल से बाहर आया तो उसने जो देखा वो हैरान कर देने वाला था उसने देखा कि जो Human यह इनि इंसान है उनके Robots के साथ Relationships है उसने यह भी देखा कि पैरो वाली एक महिला यह एक इंसान बीना पैरो वाले एक आदमी यह एक Robots के स सर की Life in 2050 वाली वीडियो तो देखी होंगी उन्होंने भी उस वीडियो में कहा था कि फ्यूचर में Human Robots Relationships होने वाले है तो क्या सच में ऐसा होने वाला है कॉमेंट में ज़रूर बताना और Alexander ने यह भी कहा कि बढ़ते Global Warming की वज़ह से Sea Level बढ़ जाएंगा और बहुत से Cities ज के बारे में भी बात की उसने कहा कि 21 सदी के बीच में एलियंस धर्ति पर आएंगे और उसने ये भी कहा कि वह एलियंस हमसे कहीं गुना जादा इंटेलिजेंट और एडवांस है अगर ऐसा हुआ तो सच में मजा जाएंगा यार मुझे भी एक बार एलियंस को देखना है क् चाहूंगे फूचर में एलियंस कॉमेंट में जरूर बताना तो दोस्तों क्या टाइम ट्रावल सच में एक्जिस्ट करता है ये तो फिलाल अंदर की बात है जो अभी भी किसी को नहीं पता लेकिन आज बेसे फोटो और वीडियो मुझूद है जिसे सवाल खड़े होते है क इसने मौडन जमाने के संग्लासेज और प्रिंटेड टीशट पहनी हुई है 1938 की इस फोटो को देखिए ये लेडि एक फोन जैसे ऑबजेक्ट को अपने कान से लगाई हुई है और मैं आपको बता दू दुनिया का पहला हैंड हेल्ट फोन साल 1973 में इंवेंट हुआ था और करीब 400 साल पूरानी थी ये फोटो सच में चोक आने वाले है तो दोस्तों क्या सच में टाइम ट्रैवल हो सकता है अब तो ये आने वाला वक्ती बताएंगा और अलेक्जेंडर की बात कितनी सच होती है ये भी आने वाला वक्ती बताएंगा तो दोस्तों कैसी लगी आपको खूर WIN जरूर बताना और को सबस्क्राइब करके बइल आइकन जरूर प्रेश करना ऐसी ही अमेजिंग वैडोस देखने के लिए और वीडियो को लाइक और शेर जरूर करना तो चले दोस्तों मिलते हैं और एक ऐसी वैडियो के साथ तब तक के लिए जहिन वंधमात्रम